नमस्कार, स्वागत है आपका Aaj Ki Khabar में। मैं हूं आपके साथ महिमा शर्मा। वर्षों के इंतजार के बाद 22 जनवरी 2024 को वो शुभ घड़ी आने वाली है जब रामलला अपने भव्य मंदिर के गर्भगृह में विराजमान होंगे, जिसके लिए पूरी ayodhya को सजाया जा रहा है। वहीं रामलला को सजाने के लिए भी वस्त्र तैयार हो रहे हैं। इस बार अस्थायी मंदिर में विराजमान चारों भाइयों और हनुमान जी के वस्त्र तैयार किए जा ही रहे हैं। साथ ही इक्यावन इंच के प्राण प्रतिष्ठित होने वाले बाल रामलला के वस्त्र भी तैयार किए जा रहे हैं। दरअसल श्री राम जन्मभूमि परिसर में विराजमान रामलला के वस्त्र का रंग दिन के अनुसार बदलता रहता है। रविवार को वो गुलाबी, सोमवार को सफेद, मंगलवार को लाल, बुधवार को हरा, गुरुवार को पीला, शुक्रवार को क्रीम और शनिवार को रामलला नीला वस्त्र धारण करते हैं। 22 जनवरी यानी कि सोमवार के दिन प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम होगा, इसलिए उस दिन रामलला सफेद वस्त्र धारण करते हैं। लेकिन विशेष आयोजन के दिन पीला वस्त्र पहनना शुभ होता है, इसलिए प्राण प्रतिष्ठा के समय उन्हें पीला वस्त्र पहनाया जाएगा, लेकिन बाद में वो सफेद वस्त्र धारण कर लेंगे। वहीं उन्नीस सौ पिचासी से ayodhya में एक परिवार रामलला के वस्त्र सिल रहा है और ये काम करते हुए उसकी तीन पीढ़ियां बीत गई हैं। इस बार भी यही शंकरलाल का परिवार अपने आराध्य के वस्त्र तैयार कर रहा है। आइए मिलाते हैं आपको रामलला के वस्त्र सिलने वाले दर्जी शंकरलाल से।
500 वर्षों के इंतजार के बाद वह शुभ घड़ी आने वाली है। 22 जनवरी को रामलला अपने भव्य दिव्य मंदिर में विराजमान होने वाले हैं। साथ ही साथ पूरी ayodhya को रामलला के गर्भगृह प्रवेश के साथ ही साथ पूरी ayodhya को सजाया जा रहा है। सजाने के साथ रामलला के वस्त्र जो यहाँ बनाए जा रहे हैं, हम उस जगह पे मौजूद हैं। हम उस दर्जी से बात करेंगे। अ, नमस्कार भैया, आप कब से ये वस्त्र सिल रहे हैं और रामलला का प्राण प्रतिष्ठा है, उसके लिए भी आपको ऑर्डर मिले हैं, कैसी अनुभूति?
जी हाँ, जैसे हाँ, उन्नीस सौ पचासी में श्री पिताजी हमारे श्री बाबूलाल जी और तत्कालिक में पुजारी श्री लाल दास जी थे, उनके माध्यम से हमारे श्री पिताजी एक मशीन ये और एक मशीन ये, दो मशीन हमारी वहाँ गुम्बद के नीचे, जिसमें बाबरी मस्जिद जिसको कहा जाता था, गुम्बद के नीचे ये दो मशीन लगती थी। और पिताजी अमनिया करते थे, हम दो भाई भगवत प्रसाद पहाड़ी और हम शंकर लाल, वहाँ दोनों बैठ के सिलते थे, पिताजी अमनिया करते थे। ये कर्म उन्नीस सौ बानवे तक चलता रहा। ढांचा गिरने के बाद से अब हम लोग अपना यहीं सिलते हैं और पुजारी जी के माध्यम से पोशाक आता रहा और बना करके हम लोग पुजारी जी को देते रहे। यानी जब हमारे श्री मुख्यमंत्री महाराज जी श्री योगी आदित्यनाथ जी जब हमारे मुख्यमंत्री बने तो वैकल्पिक मंदिर तैयार हुआ। यानी प्रभु हमारे टाट में आए और टाट से फिर अब ठाठ में आए।
ठाट के बाद तो भव्य मंदिर, विशाल मंदिर बन चुका है। अब महल में जाने की तैयारी है हमारे प्रभु की। और 22 तारीख को हमारे श्री माननीय प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं, उनके कर कमलों द्वारा स्थापित होंगे रामलला जी। और आगे जो भी होगा वो तो हम लोग देखेंगे ही।
आपने टाट से ठाट तक का समय देखा है, आपके बाबा ने वस्त्र सिले, पिताजी आपके तो वस्त्र सिले हैं रामलला के, वो दौर देखा है और आज का दौर, दोनों में हमारे दर्शकों को फ़र्क बताएं, क्या फ़र्क है हुआ है?
नहीं, हमारे पिताजी जैसे उस समय जब प्रभु हमारे गुम्बद में थे, वहाँ जाने में थोड़ा परेशानी होती थी, वहाँ ताला बंद था, लेकिन बगल से साइड से एक खिड़की खुली थी, उस खिड़की के द्वारा नीम का पेड़ था वहाँ, उसी के बगल से खिड़की थी, वहाँ से हमारे लोगों का मशीन जाता रहा और हम लोग वहाँ जाते रहे और वहाँ भोग राग लगता था, वहीं हम लोग भोजन करते थे और पोशाक वहीं बनाया जाता था। वो भी दौर देखे। फिर ठाट में आए तो ठाट में भी बहुत ही पूछताछ होता रहा। पोशाक कभी पुजारी जी ले जाते थे, माध्यम से तो उन्हीं के आता रहा, तो कभी कभी हम लोगों की भी इच्छा होती थी तो वहाँ ले जाते थे, तो वहाँ भी बहुत तलाशियाँ होती थी। प्रभु हमारे टाट से ठाट में आ गए, तो जब ठाट में आए तो कुछ कुछ राहत मिली। तब से तो अब क्या पूछना, अब तो पूछा ही क्या जाए। और अब तो महल की तैयारी में है, अब तो और ayodhya, अयोध्यावासी तो गदगद हैं। 500 वर्षों के बाद प्रभु हमारे अपने भव्य विशाल मंदिर में प्रवेश करेंगे, स्थापित होंगे, तो उस समय की खुशी की क्या कहा जाए। वैसे राम जी को प्यारे अयोध्यावासी हैं और अयोध्यावासी को प्यारे राम जी से अति प्रेम वो हिया के वासी मम धाम धापुरी सुखरासी। यानी भगवान श्री रामचंद्र जी अपने मुखारबिंदों से कहे हैं कि ayodhya से ज़्यादा प्रिय हमें अयोध्यावासी।
यानी कि रामलला विराजमान हो रहे हैं और खुशी इतनी है, उमंग इतनी है। ये हमारे साथ थे रामलला के दर्जी शंकर लाल जी, जिनको आपने सुना, और ये कहते हैं कि हम जो वस्त्र सिल रहे हैं उसमें जितनी तकनीक का प्रयोग है, जितनी बुद्धि है, जितना बल है और जितने मतलब या कहें कि शब्द नहीं है इनके पास कहने, इतनी उत्साहित हैं रामलला के कपड़ों को बनाने के लिए, वस्त्र को सजाने और संवारने में लगे हुए हैं। ayodhya से Aaj Ki Khabar के लिए अपूर्व पाठक।